एक वो जीत जिसका भारत को बेसबरी से इंतसार था एक वो जीत जिसकी टीम इंडिया को शिद्द से दरकार थी एक वो जीत जिसकी बुनियाद पर भारत के भवश का क्रिकेट निर्धारित होने बाला है ये वो जीत है जिसने तारीक में अपनी मौजूदगी को अमिट बना दिया है 11 साल से चैंपियन्स की वो ट्रॉफिय उठाने की हसरत विश्व विजेता बनने की वो प्यास दुनिया जीत लेने की वो वर्षो की आस वो हसरत पूरी हुई है वो आस पूरी हुई है भारत एक बार फिर वर्ड चैंपियन्स बन चुका है भारत ने फिर एक बार विश्व विजेता की ट्रॉफिय उठा ली है भारत ने दिखा दिया है फॉर्मेट कोई भी हो और अब बन गये हैं वर्ल्ड चैंपियन लेकिन हारी हुई बाजी को जीत में कैसे बदला गया वो कौन सी टर्निंग पॉइंट जिनकी वज़ा से भारत फिर से बन गया वर्ल्ड चैंपियन वो पाँच टर्निंग पॉइंट इस वक्त हम आपको बताएंगी सबसे बड़ा प अक्षर पटेल और शिवम दूबे के साथ दो बड़ी साजितारी खेली और छेत्तरन बढ़ाकर दक्षन अफ्रिका के एक चैलेंजिंग स्कोर उन्हें दे दिया अब हम बात करेंगे दूसरे टर्निंग पॉइंट की दूसरा टर्निंग पॉइंट अक्षर पटेल की अब इसके बाद हम बात करेंगे दीसरे पॉइंट की इसके बाद जिम्हेदारी थी बॉलर्स के पास जो फटाफट विकेट ले सके लेकिन प्लसन की शांदार बलेबाजे रिदक्षन अर्फुका को मस्बूत ही रही थी और ऐसे में हार्रिक पांडिया ने प्लसन को अब हम बात करेंगे पांच में आखरी टर्निंग पॉइंट की फिर भी मैच जीत और हार के बीच में अटका हुआ था और अभी भी अफ्रिका का पलड़ा भारी ये दिख रहा था छे गिंदों में सोला रन चाहिए थी और हार्विक पांडिया की गेंग पर वबारा ने छ खक्का मारने की कोशिश की जिसे सोरे कुमार यादाउ ने शांदार तरीके से बॉंडरे पर ही लपक लिया और इस तरह हमें ये जीत हासिल कोई अब टीम इंडिया के कप्तान दोहिश शर्मा से सुनिये कैसे वो और उनकी टीम ने जीत की ये अतहासी कहाने लिख डाली है मेरे को अब ही किसी ने बताया भाई you started in 2007 you won the world cup and you leaving the game winning the world cup so that's a tailor made situation for me best मतलब मैंने start किया था जब पेली बार इंडियन टीम में आया था 2007 में पहला मेरा challenge था obviously मैं Ireland गया था 50 ओवर के लिए बट उसके बाद तुरंत ही हम South Africa गय थे T20 World Cup खिलने के लिए और वहाँ पर जीत है उसके बाद अभी ये तो full circle proper circle so I'm very happy with this भारत की इस जीत का जश्ट मनाने के लिए दली से लेकर चन्ने और मुंबई से लेकर कोलकता तक बेश के कोने कोने में लोग सडकों पर उतर आए पूरा पशिम उतर दक्रण हर दिर्शा में ठीम इंडिया के नहरे लगने लगे भारत की जीत ने जून में ही दिवाली मनाने पर मजबूर कर दिया देश में खुशी की ऐसी लहर दोड़ी कि एक जगा की तस्वीर दिखाने में टीवी की स्क्रीन छोटी पर जाएगी फिर भी हमने कोशिश की है कि देश के जादतर शेहरों की तस्वीरे हम आप तक ले कर आए लेकिन क्या शेहर क्या ग्रामीनी अलाका क्रिकेट तो वो जगह है जो कहीं से भी अचूता नहीं है और क्या शेहरी बच्चे, क्या ग्रामीने लाके के बच्चे, क्रिकेट को हर हाल में देखते हैं और कल का मैस तो डू एंडाई सिच्वेशन में रहा है तो जाहिर सी बात है कि ये जेश्ट मनाना बनता है दिवाली से पहली भारत ने दिवाली मना ली है दिल्ली, मुंबई, कुलकता, बेंगलरू, हदरबाद, चन्नई, ओधैपूर, वडोदरा, पटना, राइपूर, गौलियर, नागपूर, जम्मू, प्रियागरा, चिंदौर, चंडिगर, मेरट, बस्तर, शिलॉग और हुबली यानि करनाटक, इन जगों की तस्वीरे इस फक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर है और इसके आलाबा उन जगों के भी तस्वीरे हम आपको दिखाएंगे जो अभी टीवी पर नहीं है यानि जो जहां था, जश्ट में डूबा हुआ था ये जीत हमें 17 साल बाद हासिल हुई है और जाहिर से बात है, अगर लंबा इंतजार हो और ऐसी खुशी मिले तो दिवाली मनाना तो बनता है टीम इंडिया के कोच राहू ब्रग्रीन इससे सुनिये कि वो कौन से टर्निंग पॉइंट थे जिनके वज़े से टीम इंडिया बनी विश्व विचीता कैले बियाई देश बार्बे डॉस में खेले गए इस सतहासिक मैच को देखने पहुंचे भारतियों का तन बढ़ गया भारत की जीतने उन्हें जेश्ट में डुबो दिया न्योसेट इंडिया से बातचीत में लोगों ने अपनी खुशी जाहिड की है पैक्समेन विन मैचेज बट पोलर्स विन टूनामेंट्स आईसी एई ने आज जेश्ट मनाया टीम इंडिया की जीत को लेकर और दिल्ली में टीम इंडिया की जीत पर ये जश्टनिक की तस्वीर हम आपको दिखाने जारे है खुशी में चार्टेट अकाउंटेंट गाने की धन पर जम कर थड़के वर्ल्ड कप जीतने ये बाद जगा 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 इंडिया टीम को बदहाई या दी जा रही है आप तस्वीरों में देख सकते किस तरह से शक्ते इंडिया पर डैंस हो रहा है यहां तरसा भारत में दूसरा वर्ल्ड कप जीता है और पूरा देश इस वक्षश में जूबा हुआ हुआ है मैं एक बार बताएए क्या कहना चाहेंगी आपकी राण पूर यूणीड इती लेकिन आप इंडिया टीम पर प्रक्राश्चेट करें कि यहां पर प्रक्राश्चेट करें मिस्टर शेड़ा जी है वाइस प्रेजेंट इंडिया हर फ्रंट में जीत रहा है जाए वर्ड्सप को जैजिद्गी का हर फ्रंट हो और लीड कर रहा है प्रफेशन कल सीएडे है और उसके लिए हमने आज विक्स्वित भारत की दोड़ लगाई है तीन ओवर में तीन विकेट लेने वाले हादिक पांडिया की गेंदबाजी ने चीचवेंटी वर्ल्ड कप में भारत की तरफ रख मोर दिया हार देख से सुनिए जीत की दास्तान कि अच्छा करता है और अच्छा करता है वह बहुत स्पेशल पीलिंग और अविस्टी जब जब ही मौका मिला मुझे अच्छा कर पाए और हमेशा इसे ही खेला है जब भी मौका मिलता है आप करो चोटा भी अगर रोलो अगर एक ओर भी डालना है आपका बेस्ट एक ओर डालने की कोशिश करो उसमें मोमेंट्स बनते हैं आइटिंग तुछ वह भी वैसा ही था कोशिश थीक एक बढ़िया ओवर डाले सिच्वेशन के हिसाब से और की शांदार कप्तानी के लिए पीम ने बढ़ाई दी साथी पीए मोधी ने फाइनल में विराट कोली को उनकी पारी और क्रिकेट ट्रीम में उनके योगदान को भी सराहा पीए मोधी ने हार्दिक पांडिया जस्प्रीत बुम्रा और सुरेकुमार ग्यादों की तारीफ की है साथी पीम ने भारती प्रिकेट में योगदान के लिए दाखुल ड्रवड को भी धने बात दिया है तो दोड़ोई शर्मा को शांदार कप्तानी के लिए बढ़ाई दी वराट कोली की भी तारीफ की क्योंकि साथ-साथ उन्होंने टीट्वेंडी फॉर्मेट से सन्यास लिया है तो क्रिकेट में उनके योगदान को लेकर भी टीम इंडिया को लेकर टीम की जो भावनाय रही कल देडात मीं हमने देखिया कि उन्होंने एक बकाईदा वीडियो से आजा किया टीम इंडिया के होसला अफजाई के लिए और आज बकाईदा सभी इन चेहरों से बा देश्वासियों की तरफ से बहुत बहुत बढ़ाई आज एक सो चालीस करोड देश्वासी आपके इस शांदार प्रदर्शन के लिए गर्व अनुभव कर रहे हैं खेल के मैदान में आपने वर्ल्ड कप जीता लेकिन हिंदुस्तान के हर गाउं गली मौले में आपने कोटी-कोटी देश्वासियों का दिल जीत लिया बाव वर्फानी के दर्शन करने जा रहे हैं शदालू भी टीम इंडिया की जीत से गदगद हैं न्यूस यटिन की टीम ने ऐसे ही कुछ और शदालू से बात चीत किये क्या कहना है उनका सुने आप से रहे हैं भारत के बेड़े में आया है दूसरा विश्व कप और कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर घाटी की उंची पहाड़ों तक गुझ जीत की वो सुनाई दे रही है हमारे साथ कुछ लोग बजूद है जो पूरे भारत के अलग अले कोनों से आए हैं क्या कहेंगे भारत जीता है क अधर को डेड़ बे तक पहले वर्ल्ड कप देखा और राइब जागे हो क्यूंकि भारत का मैच भी था वीश्व कप जीतना था और यह एक एक साइटमेंट थी एक साइटमेंट है भारत की घाटी में आया बारत के जन्नत में है बिल्कुल बिल्कुल भारत के तास के पास बाबा बसाने के दर्शन भी हो रहे है और जीत की खुशी भी और जाके मैच भी देखा है और फिर दो बजे आके लंबी-लंबी कतारों में लगे हैं क्यूंकि आज बाबा बरफानी का दूसरा जहता जो है वो गुफा तक पहुंचना था और लोगों ने यात्रा अपनी ज है करने कुमार से लेके कश्मीर घाटी तक उसकी जो गूंज है वो सुनाई दे रही है तो फिर से हो जाए एक बार बाब बंबं बोले और यह चे तस्वीर इस पर आपके टीवी स्क्रीन पर दिल्ली व्राइपूर मुंबई जमू कोलकता और किरल यह वहां की तस्वीरे ज जहां लोग समय से पहले ही दिवाली मनाते वे नजर आए क्योंकि खुशी इतनी बड़ी थी और इंतजार अगर 17 सालों का हो तो जाहिर सी बाते तस्वीरे ऐसे ही निकल कर सामने आती है यह टीवी स्क्रीन की वो तस्वीरे वो उत्साहित लोग हम आपको दिखा रहे हैं ज जहां पर कल देर रात तक पठाके लोग जलाते भी नजर आए झालते आते जाए अइसलмен में जहित लोग हम इतने अगर बद्को दो जाहित वाnhकिन झालता? इतने लोग झालता?